नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। तो दोस्तों, काफ़ी लोगों का ये डिमांड था कि biology के भी क्वेश्चंस को एनालिसिस करें सर, तो उन लोगों का डिमांड जो है अब पूरा होने वाला है। तो आज के वीडियो में दोस्तों, आज हम लोग biology के जो lab assistant में जो paper 2 में प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो लोग भी biology के हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी कोई जो है इस वीडियो का फ़ायदा उठा पाए। और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हुए हैं, वो ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं biology के प्रश्नों को कि किस प्रकार JSSC के द्वारा biology में प्रश्न पूछे गए हैं जो paper 2 का जो एग्ज़ाम हो रहा था। और भी जानेंगे उनसे रिलेटेड इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट होते हैं जो कि हो सकता है आने वाले एग्ज़ामों के लिए वो इम्पोर्टेंट हो। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न ये है, मलेरिया is caused by. तो दोस्तों, ये जो मलेरिया जो फैलता है ये प्लाज्मोडियम के कारण फैलता है। हालांकि जो मलेरिया जो फैलता है वो मादा एनाफिलीज जो मच्छर होता है उसके काटने से मलेरिया फैलता है। लेकिन अगर biology के टर्म में अगर देखा जाए तो ये जो है प्लाज्मोडियम जो एक प्रकार का ये इस प्रकार का दिखने वाला जो माइक्रोस्कोपिक ये जीवाणु है, इसके कारण ये फैलता है। जो मलेरिया जो होता है, जीवाणु या फिर वायरस इसको जो भी बोलें, इसी के कारण ये फैलता है जो मलेरिया बीमारी होता है। तो ये ध्यान में रखें, ये पहला प्रश्न है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न जो क्या पूछा गया है कि स्टेट फ्लावर ऑफ झारखंड, जो कि ये काफ़ी इजी प्रश्न इसको कह सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा, जो पलाश का जो फूल होता है वो हमारे स्टेट का जो है ये स्टेट फ्लावर है। ये कुछ इस प्रकार का दिखता है जो पलाश का जो फूल होता है। अब पलाश के ट्री को कौन-कौन से नामों से जाना जाता है उसे भी जान लेते हैं। तो इसको जाना जाता है फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। पलाश के जो पेड़ होते हैं उसको और ढक के नाम से भी जाना जाता है, पलाश के नाम से जाना जाता है और बास्टर्ड टीक के नाम से भी पलाश के पेड़ को जाना जाता है। और इसका साइंटिफिक नेम अगर देखा जाए तो ये ब्यूटी मोनोस्पर्मा इसका साइंटिफिक नेम होता है पलाश का। तो ये सभी चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट से हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, how does a mother feed an embryo. मतलब जो बेबी जो गर्भ में जो पल रहा होता है, जिसको फीटस बोला जाता है, वो कैसे, जो एक मदर होती है वो कैसे फीड करती है उसको। तो ये जो, जो प्लेसेंटा जो होता है दोस्तों, इसी से ये जो फीटस जो होता है ये फीड होता है। मतलब इसको खाना पीना जो होता है, न्यूट्रिएंट्स या फिर ब्लड वगैरह, ये इसी प्लेसेंटा से ये मिलता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये प्लेसेंटा है और ये जो यहाँ पर जो ये दिख रहा है, इसको बोला जाता है उम्बिलिकल कॉर्ड, इसको बोला जाता है, जिसके थ्रू ये जो जो भी भोजन वगैरह, जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह जो बेबी को जो मिलता है फीटस में, मतलब जो पेट के अंदर जो रहता है, वो इसी कॉर्ड के थ्रू इसको मिलता है। और इसमें दोस्तों यूरेटस, यूटेरस जो होता है, मतलब यूटेरस का जो वाल्व होता है वो कुछ इस तरह यहाँ पर ये घिरा रहता है और इसके अंदर जो फ्लूइड रहता है उसको बोला जाता है एमनी, एमनियोटिक फ्लूइड इसको बोला जाता है, जो बेबी के मतलब चारों ओर जो फ्लूइड फैला रहता है। और इधर आपको दिख रहा होगा जिसको सर्विक्स बोला जाता है और इधर नीचे जिसको, जिसको वेजाइना बोला जाता है और इसी के थ्रू जो है बेबी ये बाहर आता है। तो ये था दोस्तों biology का जो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जिसको कह सकते हैं, ये जो पूछा गया था। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है scientific name of sal tree, मतलब जो साल ट्री जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है। तो इसका साइंटिफिक नेम होता है दोस्तों सोरिया रोबस्टा, इसका साइंटिफिक नेम होता है। जो हमारे जो जंगल है झारखंड में जितने भी जंगल है यहाँ पर मैक्सिमम जो पेड़ जो देखने को मिलते हैं ये साल ट्री ही देखने को मिलता है। और हमारे झारखंड का जो सारंडा जो जंगल है वहाँ पर तो एकदम सबसे घना जो साल ट्री का जो, जो पेड़ देखने को मिलते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं साल ट्री के। तो ये भी ध्यान में रखें। और इसका जो यूज होता है इस पेड़ का, ये काफ़ी फर्नीचर वगैरह कामों में यूज होता है, क्योंकि इसका जो लकड़ी जो होता है वो काफ़ी मजबूत होता है, जिसमें जो है बीम बनाने के काम में आता है। और planking and railing of bridge, जो, जो ब्रिज होते हैं जो उसमें ये रेलिंग वगैरह के बनाने में काम आते हैं। तो ये भी ध्यान में रखें। साल ट्री का जो पौधा है, मतलब जो पेड़ है, वो काफ़ी यूजफुल ये माना जाता है, जो हमारे झारखंड के जंगलों में ये काफ़ी अधिक मात्रा में ये मिलता है। तो इस क्वेश्चन को अगर देखा जाए तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है जो पूछा गया है। अब अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है scientific name of fruit fly. जो फ्रूट फ्लाई होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है ये पूछा गया है। तो इसका साइंटिफिक नेम होता है ड्रोसोफिला मेल, मेलान, मेलानोगैस्टर, इसका साइंटिफिक नेम होता है। तो दोस्तों ये ध्यान में रखें, क्योंकि ये जो इस इन biology का जो कुछ टर्म होते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं, और चूँकि मैं biology सेक्शन से मैं बिलोंग नहीं करता हूँ तो इसलिए हमको थोड़ा दिक्कत हो रहा होगा, लेकिन मैं फिर भी अपना हंड्रेड परसेंट जो एफर्ट्स जो है वो मैं लगा रहा हूँ, ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके, ज़्यादा से ज़्यादा पता चल सके कि किस प्रकार जो प्रश्न जो है वो पूछे गए थे और उन सभी का जो राइट आंसर जो है वो क्या होगा। तो वीडियो को पूरा देखें और हो सके तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों के पास ये पहुंच सके और वो इसका फ़ायदा उठा पाए।
तो जो फ्रूट फ्लाई होता है इसका साइंटिफिक नेम होता है ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, इसका साइंटिफिक नेम होता है। अब अगला प्रश्न जानते हैं दोस्तों, which is the most flexible organ of human body. मतलब जो ह्यूमन का जो शरीर होता है उसमें सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल ऑर्गन कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ये टोंग होगा। जो जीभ जो होता है, मानव का जीभ जो होता है वो सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल ऑर्गन होता है, मतलब उसको किधर से भी उसको उल्टा पलटा करके वो कर सकते हैं। तो यही इसका करेक्ट आंसर जो ऑप्शन में आपका दिया गया था टंग, यही इसका करेक्ट आंसर होगा जो most flexible organ of human body. हालांकि जो हमारा स्किन जो होता है, जो चमड़ा जो होता है, इसको भी मोस्ट फ्लेक्सिबल के पार्ट में इसको माना जाता है, लेकिन जो ऑप्शन में दिया गया था ये टंग, यही इसका करेक्ट आंसर होगा। अब अगला प्रश्न जानते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है visceral leishmaniasis is caused by. जो विसरल लेशमानियासिस जो होता है वो किसके कारण होता है? तो इसमें जो प्रोटोजोआ पैरासाइट जो होते हैं जिसका नाम है एल डोनोवानी और फिर एल इन्फेंटम, इन दोनों के कारण ये होता है जिसको बोलते हैं विसरल लेशमानियासिस। हालांकि ऑप्शन में ये दिया गया था एल डोनोवानी, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये दो होते हैं जो इसके कारण विसरल लेशमानियासिस होता है। अब अगला जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है the vector parasite of leishmaniasis. मतलब जो लेशमानियासिस जो बीमारी है वो फैलता है, वो किस कारण फैलता है, उसका जो फैलाने वाला जो वेक्टर जो होता है वो क्या होता है, मतलब किसके कारण वो फैलता है। तो जो इन्फेक्टेड फीमेल सैंड फ्लाइज जो होते हैं, या फिर ऑप्शन में आपको दिखा होगा कि केवल सैंड फ्लाई ही दिखा होगा, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। यही इसका मेन वेक्टर होता है जो कि इस बीमारी को मतलब ये फैलाता है, जिसको लेशमानियासिस बोला जाता है। हालांकि ये biology का टर्म है, इसको लोकल लैंग्वेज में कुछ और बोला जाता होगा, तो जो आपको पता होगा वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि इसको क्या बोला जाता है। अब अगला प्रश्न क्यों जानते हैं, what is the life cycle of organism called which requires two host. मतलब उस ऑर्गेनिज्म के लाइफ साइकिल को क्या बोला जाता है जिसको पूरा जीवन यापन करने के लिए दो होस्ट की ज़रूरत होती है, मतलब उन दोनों पर ही वो आश्रित हो सकता है, नहीं तो वो मर जाएगा। तो इसको बोला जाता है डाइजेनेटिक लाइफ साइकिल, इसको बोला जाता है। अब इसमें क्या होता है कि any organism requires two host, मतलब दो होस्ट का इसको ज़रूरत होता है to complete its life cycle is called a digenetic life cycle. मतलब उसका जो पूरा लाइफ साइकिल को अगर कंप्लीट करना हो तो उसको टू होस्ट की ज़रूरत होती है। जैसे कि द लाइफ ऑफ प्लाज्मोडियम, जो प्लाज्मोडियम जो होता है इसको दो होस्ट की ज़रूरत होती है, जिसमें से एक होस्ट जो ह्यूमन होता है और दूसरा होस्ट अगर देखा जाए तो ये मॉस्क्यूटोज होता है। तो ये इसका जो होता है प्लाज्मोडियम जो होता है दोस्तों, ये डाइजेनेटिक लाइफ साइकिल को फॉलो करने वाला एक प्रकार का ये जीव है।
अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या है, how many types of muscles in human body. मतलब हमारे ह्यूमन का जो बॉडी होता है, जो शरीर होता है, उसमें कितने प्रकार के मसल्स पाए जाते हैं। तो टोटल तीन प्रकार के मसल पाए जाते हैं, जिसमें से एक देखा जाए तो ये कार्डियक मसल है, दूसरा स्मूथ मसल है और तीसरा जिसको बोल, बोला जाता है जो स्केलेटल मसल होता है। अब जो कार्डियक मसल जो होता है वो जो हृदय से ये बना होता है, मतलब हृदय जो बना होता है ये कार्डियक मसल से ही बना होता है, जो कि खून को पंपित करते रहता है। और दूसरे टाइप का मसल जो होता है, जो स्केलेटल मसल जो होता है, ये हड्डियों के चारों ओर जो रहता है, इसको स्केलेटल मसल बोला जाता है। और जो हमारे पेट के अंदर जो, जो ये सभी रहते हैं, इन सभी को स्मूथ मसल बोला जाता है। तो टोटल तीन प्रकार के मसल जो होते हैं हमारे बॉडी में होते हैं और इन्हीं तीनों प्रकार के मसल से मिलके हमारा बॉडी का निर्माण होता है। अब अगला प्रश्न क्या है, in which type of chromosome the centrosome is present at the terminal end. मतलब किस प्रकार के क्रोमोसोम में सेंट्रोसोम जो होता है वो टर्मिनल एंड में वो प्रेजेंट होता है। तो ये दोस्तों टेलोसेंट्रिक क्रोमोसोम में जो होता है, ये क्रोमोसोम जो होता है ये मतलब जो सेंट्रोसोम जो होता है वो टर्मिनल एंड में इसमें प्रेजेंट होता है, जो टेलोसेंट्रिक क्रोमोसोम के प्रकार होते हैं। अब इसमें जो दोस्तों ये कुछ प्रकार के ये आपको दिख रहे होंगे, जो चार प्रकार के सेंट्रोसोम जो पाए जाते हैं, जिसमें अगर देखा जाए तो मेटासेंट्रिक जो क्रोमोसोम होता है, जो कि इसमें जो सेंट्रोसोम जो होते हैं वो मिडिल में होते हैं, और सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम में अगर देखा जाए तो इसके लॉन्ग आर्म्स होते हैं और जो सेंट्रोसोम होता है वो थोड़ा मिडिल में ये नहीं होता है। और एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम में अगर देखा जाए तो इसके ऊपर में जो होता है वो शॉर्ट आर्म होता है और नीचे लॉन्ग आर्म होता है, और ये जो सेंट्रोसोम होता है वो कुछ मतलब साइड में ये लगा होता है। और टेलोसेंट्रिक जो होता है इसमें टर्मिनल एंड जो होता है यहीं पर ये सेंट्रोसोम लगा होता है। तो ये दोस्तों ये जितने भी क्रोमोसोम के टाइप थे वो मैंने इसमें डिस्कस कर दिया, और यहीं से ये प्रश्न पूछा गया था कि टेलोसेंट्रिक में जो सेंट्रोसोम जो होता है वो मतलब कहाँ पर टर्मिनल एंड में सेंट्रोसोम प्रेजेंट होता है, किस क्रोमोसोम में। तो ये इसका करेक्ट आंसर टेलोसेंट्रिक ये यही होगा। अब अगला प्रश्न जानते हैं, what is the shape of chloroplast in higher plants. मतलब जो हायर प्लांट्स होते हैं उसमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसका शेप क्या होता है, मतलब वो किस प्रकार वो दिखता है। तो इसका शेप जो होता है दोस्तों डायस्कोइड शेप के होता है, जो हायर प्लांट्स में जो क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। और अगर ग्रीन एल्गी क्लेम क्लेमिडोमोनास में अगर देखा जाए तो ये कप शेप्ड ये क्लोरोप्लास्ट ये पाया जाता है। तो ये टोटल इसमें दो पॉइंट्स जो हैं जो इसमें कवर हुए हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्लोरोप्लास्ट, जिसमें अगर देखा जाए थाइलाकोइड में क्या क्या होता है, ये थाइलाकोइड स्पेस जो होता है जिसको जिसमें ल्यूमेन भरा होता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और थाइलाकोइड मेम्ब्रेन जो होता है जो इस मतलब इसको घेरे रखता है।
और भी हैं जैसे कि क्लोरोप्लास्ट इन्वेलप जो होता है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इसमें ये तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आउटर मेम्ब्रेन क्लोरोप्लास्ट इन्वेलप, दूसरा होता है इंटरमीडिएट इंटर मेम्ब्रेन स्पेस और तीसरा होता है इनर मेम्ब्रेन। तो ये तीन होते हैं जो कि ये तीनों से ये घिरा होता है। और यहाँ पर दिख रहा होगा न्यूक्लियोइड्स जो यहाँ पर ये सभी हैं और स्ट्रोमा यहाँ पर है और ग्रैनुल थाइलोकाइड ये कुछ यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। तो ये क्लोरोप्लास्ट का जो फिगर है ये आपको देख के मतलब एक बार आप इसको फिर से देख लें और समझ लें कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है the matrix inside the nucleus is called. मतलब जो न्यूक्लियस जो होता है उसके अंदर जो मैट्रिक्स भरा होता है वो उसको क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म बोला जाता है, जो कि एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है जिसमें जो होता है cytoplasm is also known as, जो साइटो ये resembling the cytoplasm is also known as karyoplasm, karyolymph और न्यूक्लियस सेप भी इसको बोला जाता है। और ये जो न्यूक्लियोप्लाज्म जो होता है is a type of protoplasm that is found in nucleus of eukaryotic जो सेल्स होते हैं, और ये बोथ मतलब दोनों प्लांट सेल और एनिमल सेल ये दोनों में ये पाया जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म में। और ये जो होता है दोस्तों ये कम्प्लीटली इनक्लोज होता है with in a nuclear membrane या फिर जिसको न्यूक्लियर इन्वेलप होता है। जो न्यूक्लियोप्लाज्म होता है ये कम्प्लीटली इनक्लोज होता है, मतलब ये मतलब खुले में नहीं रहता है, इसको बंद करके रखा जाता है, मतलब रहता है। अब इसको देख सकते हैं यहाँ पर न्यूक्लियोप्लाज्म जो है ये यहाँ पर दिख रहा होगा, जो जेली टाइप का यहाँ पर है, इसमें जो है न्यूक्लियर इन्वेलप से ये ढका हुआ रहता है। और यहाँ पर न्यूक्लियर पोर्स यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और ये सभी जो है क्रोमेटिन जो ये धागे टाइप के ये सभी हैं, इसको इन सभी को क्रोमेटिन बोला जाता है। और इधर जो सबसे बीच में जो है ये न्यूक्लियोलस इसको बोला जाता है। और इधर आपको दिख रहा होगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम्स वगैरह जो कहाँ कहाँ पर सिचुएटेड होते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न जो है what is the arrangement of flower in a stem called. मतलब जो फ्लावर जो लगते हैं तने में जो बनते हैं उन, उन सभी का अरेंजमेंट को क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है इनफ्लोरेसेंस इसको बोला जाता है। और इसका डेफिनेशन होता है the arrangement of flowers on a stem, मतलब जो तना होता है जहाँ पर फ्लावर लगते हैं in the form of clusters और ग्रुप इज कॉल्ड इनफ्लोरेसेंस. मतलब जहाँ पर ये फ्लावर सभी जो लगते हैं उन सभी को बोला जाता है, उसके अरेंजमेंट को बोला जाता है कि किस प्रकार जो फ्लावर जो है वो स्टेम में वो लगे होते हैं, उसी को बोला जाता है इनफ्लोरेसेंस कहा जाता है।
तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है, अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाएं, क्योंकि ये एक पार्टिकुलर सेक्शन का ये वीडियो है, मतलब biology का ही वीडियो है। जनरली लोग ये सभी चीज़ों को कवर नहीं करते हैं क्योंकि लोग जानते हैं कि पार्टिकुलर सेक्शन का है तो मैक्सिमम उसमें ज़्यादा लोग नहीं देखेंगे, इसलिए मैक्सिमम लोग नहीं बनाते हैं। तो यही इसका मेन रीज़न है, लोगों को व्यू ही चाहिए, क्योंकि अगर व्यू नहीं मिलेगा तो फिर उस वीडियो को बनाने का कोई फ़ायदा नहीं रहता है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है टाइम यहाँ पर लगता है, क्योंकि इसमें खोज करना पड़ता है वगैरह वगैरह चीज़ों को समझना पड़ता है, तब जाके एक वीडियो रेडी होता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर करें वीडियो को, ताकि वो सभी भी इसका फ़ायदा उठा पाए। अगला जानते हैं दोस्तों, इसी से रिलेटेड ये भी प्रश्न जो पूछा गया है, in which type of inflorescence the main axis continues to grow and does not terminate the in flower. मतलब किस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस में जो मेन एक्सिस जो होता है पौधे का वो कंटिन्यूसली ग्रो करते रहता है और जो होता है ये टर्मिनेट नहीं करता है फ्लावर्स में। तो इससे जो आंसर जो होता है दोस्तों ये रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस जो होता है, इसमें जो होता है ये कंटिन्यूसली ये पौधा ग्रो करते रहता है और साइड साइड में जो होता है वो फ्लावर्स लगते रहते हैं। इसके दो प्रकार होते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस, जिसमें जो है ये मेन एक्सिस जो है ये कंटिन्यूसली ये ग्रो कर रहा है और साइड साइड में जो है ये फ्लावर्स वगैरह ये लग रहे हैं। और इसका एक और प्रकार जो होता है जिसको बोला जाता है साइमोस इन्फ्लोरेसेंस, जिसमें जो होता है कुछ जो फ्लावर जो है लगेंगे बगल बगल में, उसके बाद एक फ्लावर जो होता है वो मेन स्टीम में मतलब मेन एक्सिस में लग जाएगा, उसके बाद यहाँ पर ये और ये एक्सिस जो होगा वो ग्रो नहीं करेगा, मतलब यही जो है ये फाइनल फ्लावर इसका कहलाएगा। तो ये इसको बोला जाता है साइमोस इन्फ्लोरेसेंस बोला जाता है, और इसको बोला जाता है जिसमें जो एक्सिस जो है वो कंटिन्यूसली ग्रो करते रहता है, इसको रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस इसको बोला जाता है। यहाँ पर आपको इसका डेफिनेशन दिख रहा होगा, the main axis develops continuously in racemose forms of inflorescence and flowers are present laterally on the floral axis on and flowers are present in an acropetal manner. तो ये इसका रेसमोस का ये जो इन्फ्लोरेसेंस जो होता है इसका ये डेफिनेशन है। हालांकि इससे ज़्यादा जो आपको समझ में आएगा यहीं पर समझ में आएगा कि रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है एर और साइमोस इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है। अब अगला प्रश्न जानते हैं दोस्तों, which of the following have xylem and vascular tissue. मतलब किनमें किनमें जो वहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए होंगे, चार ऑप्शन दिए होंगे, जिसमें से ये पूछा जा रहा है कि किसमें जाइलम और वास्कुलर टिश्यू जो है ये पाए जाते हैं। तो इसमें एक ऑप्शन जो था ये फर्न, इसी में पाया जाता है जाइलम और वास्कुलर टिश्यू। ये आपको दिख रहा होगा जो फर्न कुछ इस प्रकार का दिखता है।
अगला प्रश्न है scientific name of potato tuber moth, मतलब जो पोटैटो में जो मतलब वो ख़राब कैसे हो जाता है, किसके कारण ये ख़राब होता है, उसका साइंटिफिक, वो उस पैरासाइट का साइंटिफिक नेम पूछा जा रहा है। और ये दोस्तों ये साउथ अमेरिका में ये पाया गया था, मतलब यहाँ से इसका ओरिजिन माना जाता है, जिसको पोटैटो ट्यूबर मॉथ बोला जाता है। तो इसका साइंटिफिक नेम होता है फोथोरिमिया ओपे ऑपरक्यूलेला, इसका साइंटिफिक नेम होता है, जिसको बोला जाता है पोटैटो ट्यूबर मॉथ होता है। और इसी के कारण जो होता है दोस्तों, जो आलू जो होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं जल्दी ही इसी इंसेक्ट के कारण। और पोटैटो का अगर साइंटिफिक नेम अगर देखा जाए तो ये सोलानम ट्यूबर, ट्यूबर ट्यूबरोसम इसका साइंटिफिक नेम होता है। तो ये भी ध्यान में रखें, हो सकता है आने वाले एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न जानते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है Saranda forest of Jharkhand is famous for, मतलब जो सारंडा का जो जंगल है हमारे झारखंड में वो किस ट्री के लिए ये फेमस है। और ये जो दोस्तों ये जो ट्री है जिसको बोला जाता है साल ट्री, इसके लिए ये फेमस है जो सारंडा का जंगल है, जिसको सखुआ का पेड़ भी हम लोग लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं। तो ये भी ध्यान रखें, ये इससे रिलेटेड दो प्रश्न हमको लगता है ये पूछे गए हैं, जो कि ये साल ट्री का साइंटिफिक नेम पूछा गया था और ये सारंडा फॉरेस्ट में किस प्रकार के ये ट्री पाए जाते हैं। तो ये साल ट्री पाया जाता है, जो कि ये देखा जाए तो कई ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। ये झारखंड के ज्योग्राफी से रिलेटेड भी ये प्रश्न इसको कह सकते हैं। जो भी झारखंड के ज्योग्राफी वगैरह जो पढ़ते पढ़े होंगे उन सभी को ये सभी चीज़ें पता होगा। हालांकि ये मैंने चीज़ें अपने जो पिछले वीडियो जो है कोई एक वीडियो मैंने ये डिस्कस करा हुआ है, जो सारंडा का जंगल है जो कि हमारे झारखंड का सबसे घना जंगल वो कहलाता है, जो सारंडा का जंगल है। और इसमें जो साल के जो ट्री हैं ये काफ़ी डेंस यहाँ पर पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है Jaya and Ratan are semi dwarf variety of which crop, मतलब जया और रतन जो है ये किस प्रकार का ये क्रॉप का ये वेराइटी, मतलब किसका ये डिफरेंट प्रकार का ये वेराइटी है। तो ये दोस्तों ये राइस का ये वेराइटी है जिसको जया और रतन बोला जाता है। इसी से रिलेटेड एक और प्रश्न पूछा गया है जो कि which of the following is semi dwarf high variety yielding of wheat, मतलब जो गेहूं जो होता है उसका semi dwarf high variety yielding जो होता है उनमें से ये कौन सा है, जिसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिले होंगे। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों सोनालिका एंड कल्याण सोना, ये दोनों जो हैं ये इसके वीट के जो है semi dwarf high yielding variety के ये क्रॉप्स हैं। हालांकि इनमें से कोई एक ही ऑप्शन में होगा तो आप देख लें। और इन दोनों को दोस्तों हमारे इंडिया में लाया गया था उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था हमारे देश में।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग सभी जो biology अगर पढ़े होंगे तो इंग्लिश से ही पढ़े होंगे, क्योंकि मैंने इसका केवल इंग्लिश ही इसमें लाया है, इसमें हिंदी ट्रांसलेट किया हुआ नहीं है। हालांकि मैं जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि वो हिंदी से भी मैं बताते जा रहा हूँ, तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है the complex form of genome is, मतलब जीनोम का जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है वो उसको क्या बोला जाता है। इसको बोला जाता है दोस्तों क्रोमेटिन बोला जाता है, जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ जीनोम को। और ये जो क्रोमेटिन जो होता है is the complex of genomic DNA with protein called histones, where each histone bound DNA molecules is referred to as a chromosome. और यही दोस्तों कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ जीनोम है जिसको क्रोमेटिन बोला जाता है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों the formula of standard deviation, जो कि इसको अगर देखा जाए तो ये स्टैटिक्स या फिर मैथ का ये फॉर्मूला ये कहाएगा। तो इसका जो फॉर्मूला होता है ये टोटल दो फॉर्मूले होते हैं इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन में, जिसमें एक फॉर्मूला जो होता है ये पॉपुलेशन से रिलेटेड होता है और दूसरा फॉर्मूला जो ये सैंपल से रिलेटेड होता है। हालांकि ये दोनों लगभग सेम है, बस थोड़ा बहुत इसमें अंतर देखने को आपको मिलेगा। तो इसमें अगर पॉपुलेशन में अगर देखा जाए स्टैंडर्ड डेविएशन बराबर हो, होगा root under sigma bracket open capital X minus mu का whole square by capital N इसका फॉर्मूला होता है। जिसमें अगर कैपिटल एक्स को अगर देखा जाए तो इसका ये होता है the value of data distribution, और म्यू अगर देखा जाए तो, तो पॉपुलेशन मीन ये रिप्रेजेंट करता है, और जो एन अगर देखा जाए तो ये टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को ये रिप्रेजेंट करता है। और अगर सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन को अगर देखा जाए तो इसका फॉर्मूला होता है under root sigma X minus small X bar का whole square by N minus one, जहाँ पर अगर कैपिटल एक्स देखा जाए तो the value of the data distribution को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, और स्मॉल एक्स बार को अगर देखा जाए तो ये द सैंपल मीन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और स्मॉल एन को अगर देखा जाए तो ये टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये इन दोनों में से कोई एक फॉर्मूला आपको वहाँ पर ऑप्शन में दिखे होंगे जो कि वो करेक्ट होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है which cycle is non gaseous cycle, मतलब कौन से साइकिल में गैस का यूज नहीं किया जाता, मतलब वो नॉन गैसियस साइकिल वो कहलाता है। तो जो फॉस्फोरस साइकिल जो होता है दोस्तों ये नॉन गैसियस साइकिल होता है, मतलब इसमें गैस का यूज ही नहीं होता है। तो इसमें देख रहे हैं कि the phosphorus cycle is the only bio geochemical process that does not include a significant gaseous phase, मतलब ये गैसियस फेज के थ्रू होके ये नहीं गुजरता है, जिसको फॉस्फोरस साइकिल बोला जाता है। और जो गैसियस साइकिल जो होते हैं जैसे कि हो गया nitrogen cycle, oxygen cycle, carbon cycle और वाटर, ये सभी जो है दोस्तों ये गैसियस साइकिल के अंतर्गत ये आते हैं। और ये जो फॉस्फोरस साइकिल है ये सेडिमेंट्री साइकिल के अंतर्गत आता है, जिसमें जो होता है आयरन, कैल्शियम, ये सभी फॉस्फोरस, ये सभी नॉन गैसियस साइकिल के अंतर्गत ये सभी चीज़ें जो है ये आता है। अब अगला जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न पूछा गया था which part of brain control कार्डियक रिदम, मतलब जो सर्कैडियन रिदम जो होता है ये किस जो हमारा मानव शरीर का जो ब्रेन होता है वो किस पार्ट से ये कंट्रोल किया जाता है सर्कैडियन रिदम। ये एक्चुअली होता क्या है, ये एक हमारे बॉडी का ये मास्टर क्लॉक इसको भी बोल सकते हैं, जो कि जो 24 आवर होता है उन 24 आवर में हमारे बॉडी का क्या-क्या कार्य होना चाहिए, कब सोने का जो ये सभी चीज़ें हैं, ये रेगुलेट करने का जो ये चीज़ें हैं, ये हाइपोथैलेमस के द्वारा ये कंट्रोल किया जाता है। तो ये ध्यान में रखें कि सर्कैडियन रिदम जो है ये हाइपोथैलेमस जो हमारे ब्रेन का पार्ट है इसी के द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है। अब इसको जान लेते हैं। The circadian rhythm is made up of a set of clocks and a central master clock, जिसको बोला जाता है सुपर काइस्मेटिक न्यूक्लियस इसको बोला जाता है। और ये जो सुपर सुपर काइस्मेटिक न्यूक्लियस जो होता है is located in the hypothalamus, the part of brain responsible for regulating stress. मतलब इसके थ्रू जो होता है हमारे बॉडी का स्ट्रेस रेगुलेट होता है, रिप्रोडक्शन को ये रेगुलेट करता है और ग्रोथ हार्मोन्स को भी ये रेगुलेट करता है। ये आपको दिख रहा होगा जो सर्कैडियन रिदम जो होता है ये मिडनाइट में क्या होता है हमारे बॉडी का, उसके बाद ये डीप स्लीप में कब चला जाता है, लोवेस्ट बॉडी टेम्परेचर कब हमारा होता है और कॉर्टिसोल रिलीज कब होता है और fastest increase in blood pressure कब होता है हमारे बॉडी में, हाई अलर्टनेस कब आती है, मिड डे में क्या होता है, बेस्ट कोऑर्डिनेशन कब होता है, फास्टेस्ट रिएक्शन कब होता है, ये सभी चीज़ों को दोस्तों ये हाइपोथैलेमस में ये कंट्रोल होता है हमारे ब्रेन में। तो ये ध्यान में रखें, सर्कैडियन रिदम हाइपोथैलेमस में ये कंट्रोल किया जाता है। अगला प्रश्न है which chromosome are giant chromosome, मतलब कौन सा क्रोमोसोम जो है जो बड़ा क्रोमोसोम ये होता है। तो जो ये दो प्रकार के जो क्रोमोसोम है जिसको बोला जाता है lamp brush chromosome and polytene chromosome, ये दोनों जो क्रोमोसोम होते हैं ये जायंट क्रोमोसोम ये कहलाते हैं। हालांकि इनमें से कोई एक ही ऑप्शन आपको वहाँ पर देखने को मिला होगा, तो उसके अनुसार आप समझ लें कि कौन सा ऑप्शन आपको मिला था और आप क्या मतलब सही कौन सा करके आए या फिर गलत लगा के आए हो। और जो अगर इसका देखा जाए इस टर्म का अगर खोज मतलब किनके द्वारा ये टर्म दिया गया था, तो ये विनचेस्टर जी के द्वारा ये दिया गया था जायंट क्रोमोसोम ये टर्म। तो ये भी ध्यान में रखें, ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि आने वाले एग्जाम में हो सकता है, तो वो प्रश्न बन सकता है जो भी अभी एग्जाम चल रहे हैं या फिर कोई भी आने वाला एग्जाम है जो जिनका जो biology सेक्शन जो रखे हैं उन सभी के लिए।
नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, family of horse are called. इसमें फैमिली का मतलब ये मत समझे कि एक हॉर्स हो, उसकी वाइफ हो, उसके फिर बच्चे हों, वो फैमिली नहीं, मतलब हॉर्स के फैमिली का कहने का मतलब जो हॉर्स लाइक जो दिखते हैं, जैसे कि हो गया गधे जो होते हैं, जेबरा जो होते हैं, वो हॉर्स के तरह ही दिखते हैं, तो उसी सबको मिला के ये हॉर्स का फैमिली ये बोला जाता है। तो इसको क्या बोला जाता है, किस नाम से जाना जाता है हॉर्स के फैमिली को, ये प्रश्न पूछा गया था। तो ये होगा दोस्तों इक्विडी के नाम से इसको जाना जाता है। जो भी हॉर्स के जो फैमिली होते हैं उन सभी को, मतलब हॉर्स के फैमिली को ही इक्विडी के नाम से जाना जाता है। और इसमें हॉर्स भी आते हैं, गधे आते हैं, जेबरा आते हैं, और जो भी जितने भी हॉर्स प्रकार के जो मतलब दिखते हैं उन सभी को इक्विड फैमिली के अंतर्गत ये रखा गया है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है which oil is volatile oil, मतलब कौन सा ऑयल जो है जिसको वोलाटाइल ऑयल कहा जाता है। तो इसका जो दो ऑयल हैं, जैसे कि इथेरल ऑयल और इसेंशियल ऑयल जो होता है, ये दोनों वोलाटाइल ऑयल होते हैं। हालांकि ऑप्शन में आपको केवल एक ही दिखने को मिला होगा, जो कि इसेंशियल ऑयल दिखने को मिला होगा। तो यही दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि वोलाटाइल ऑयल होता है। अब ये ऑयल एक्चुअली होता क्या है, ये दोस्तों ये प्लांट टिश्यू से ही इसको प्राप्त किया जाता है, जो कि ये जो होता है अगर इसको खुली हवा में अगर रखा जाए तो ये इवोपोरेट कर जाएगा, मतलब ये वाष्पित हो जाएगा। और जो दूसरे जो ऑयल होते हैं जिसको नॉन वोलाटाइल ऑयल बोला जाता है, वो वाष्पीकृत वो जल्दी नहीं होंगे। और ये दोस्तों ये साबुन के की तरह मतलब वो स्पोनिफाई ये नहीं होगा, मतलब झाग नहीं छोड़ेगा ये जो ऑयल होता है जिसको वोलाटाइल ऑयल बोला जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो वोलाटाइल ऑयल को जो है वो डिफरेंट बनाते हैं। हालांकि इसको सिंथेटिकली इसको भी बनाया जा सकता है, आजकल के ज़माने में मतलब बन रहा है, तो ये भी ध्यान में रखें। वोलाटाइल ऑयल ये कौन है, ये इसेंशियल ऑयल जो होते हैं जिसको वोलाटाइल ऑयल कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है mode of nutrition in paramecium is called, मतलब जो पैरामीशियम का जो न्यूट्रिशन का जो मोड है उसको क्या बोला जाता है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसको बोला जाता है होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोला जाता है। जो पैरामीशियम के जो न्यूट्रिशन के जो मोड है इन सभी को होलोजोइक बोला जाता है। और ये जो दोस्तों ये एक हेट्रोटाइपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है जिसको होलोजोइक भी बोला जाता है। और ये जो होता है mostly engulfs the other organism from its surrounding environment, मतलब ये जो पैरामीशियम जो होते हैं वो अपने आसपास के जो भी मतलब मिल जाते हैं उन सभी को पहले सराउंड कर लेता है, फिर उसको अपने अंदर वो कैद कर लेता है और वो खा जाता है, और इसी को बोला जाता है होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोला जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है which plasmodium fever has become extinct from South Africa, मतलब कौन सा जो प्लाज्मोडियम फीवर जो है जो कि साउथ अफ्रीका में जो फैल रहा था वो अब एक्सटिंक्ट हो चुका है, मतलब अब ये ख़त्म के बराबर ये हो चुका है। तो ये प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो हो है ये इसके कारण जो बीमारी फैलती थी, मतलब जो फीवर होता था, ये अब साउथ अफ्रीका में ये नहीं रहा, अब धीरे धीरे ये ख़त्म हो गया है।
नेक्स्ट है दोस्तों chromosome in grasshopper is in which type, मतलब जो ग्रास हॉपर जो होते हैं, जो घास वगैरह खाने वाले जो कीड़े होते हैं, उसमें किस प्रकार का क्रोमोसोम पाया जाता है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसमें दो टाइप के क्रोमोसोम पाए जाते हैं, ये एक्स एक्स और एक्स ओ टाइप के ये क्रोमोसोम पाए जाते हैं, जिसमें अगर फीमेल में अगर देखा जाए तो ये एक्स एक्स टाइप का होता है और मेल में अगर देखा जाए तो ये एक्स ओ टाइप का ये फीमेल पाया जाता है, जो कि केवल one copy of sex chromosome ये मेल में पाए जाते हैं। तो ये दोनों ध्यान में रखें, फीमेल ग्रासहोपर और मेल ग्रासहोपर का। हो सकता है आने वाले एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। अगला प्रश्न है triple U codes for which amino acid, मतलब जो ट्रिपल यू कोड्स जो होता है ये किस एमिनो एसिड के लिए ये प्रयोग किया जाता है। तो ये दोस्तों फेनिलैनिन, फेनिलैनिन जो होता है इस एमिनो एसिड में ये यू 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 कोड या फिर यू यू सी कोड का ये यूज किया जाता है। एक और प्रश्न है in which amino acid sulphur is present, मतलब किस एमिनो एसिड में सल्फर प्रेजेंट होता है। तो ये मेथियोनाइन एंड साइटोसाइन ये दोनों में ये एमिनो जो सल्फर जो होता है ये प्रेजेंट होता है। हालांकि इनमें से कोई एक आपको ऑप्शन में देखने को मिला होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों the change of tadpole into adult frog is called, मतलब जो मेढक जो होते हैं उन सभी का जो, जो बच्चा से कैसे बड़ा होता है, फिर वो कैसे पूरा बड़ा हो जाता है, पहले लार्वा से वगैरह वगैरह जो बनते हैं, इन सभी का जो ये इसको क्या बोला जाता है, इस पूरे प्रोसेस को इसको बोला जाता है दोस्तों मेटामॉर्फोसिस इसको बोला जाता है। और ये जो प्रोसेस होता है through which an organism goes through different physical change, मतलब इन सभी का जो फिजिकल जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट ये चेंज होते रहता है। And develops from an immature adult और larva from an from into a mature adult is known as metamorphosis, मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट अपना फिजिकल जो स्ट्रक्चर जो है वो चेंज होते रहते हैं और बच्चा से जो है वो बड़े हो जाते हैं, जो एडल्ट बन जाते हैं। तो इसी को बोला जाता है मेटामॉर्फोसिस बोला जाता है। हालांकि यहाँ पर आपको फिगर में दिख रहा होगा कि एक जो एडल्ट फ्रॉग है वो पहले ला एग्स देता है, एग्स से फिर एम्ब्रोयो बनता है, फिर एम्ब्रोयो से ये टेडपोल क्लिंगिंग ये यहाँ पर मतलब जो पौधे वगैरह होते हैं पानी के बगल में वहाँ पर ये सटे हुए रहते हैं। उसके बाद ये कुछ इस प्रकार का ये फिश मतलब छोटा मछली जो होता है उस प्रकार का ये बन जाते हैं, फिर ये चेंज होते हैं, फिर कुछ दिन के बाद इन सभी का पैर निकल जाता है, फिर पैर निकलते निकलते फिर इस सब का जो पूंछ जो होता है वो धीरे धीरे गायब हो जाता है और ये यंग फ्रॉग जो है ये बन जाता है। तो इसी प्रोसेस को दोस्तों इसी को बोला जाता है मेटामॉर्फोसिस बोला जाता है। तो ये एक एग्जाम्पल है, ऐसे कई तरह के जो जीव होंगे जो इस प्रोसेस के थ्रू ये गुजरते होंगे, ये जो कि बच्चा से वो एडल्ट बनने के लिए।
अगला है दोस्तों isinglass gelatinous is obtained from, जो इसिन ग्लास ग्लेटिनस जो होता है वो कहाँ से ये मतलब प्राप्त किया जाता है? तो ये दोस्तों एयर ब्लैडर्स ऑफ फिश जो होता है उससे ये प्राप्त किया जाता है, इसिन ग्लास ऑफ जो ग्लेटिनस जो होता है, तो ये ध्यान में रखें। अगला प्रश्न है free swimming larva of crustacean is, जो फ्री स्विमिंग लार्वा जो होता है क्रस्टेशियन का उसको क्या बोला जाता है? तो इसको नॉप्लियस लार्वा इसको बोला जाता है, तो यह इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है living component of environment is called, मतलब जो लिविंग कंपोनेंट होते हैं इन्वायरमेंट के उसको क्या बोला जाता है? तो इसको बायोटिक कंपोनेंट बोला जाता है, और जो नॉन लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं दोस्तों उसको एबायोटिक कंपोनेंट बोला जाता है, तो ये भी ध्यान में रखें। हालांकि ये तो एक प्रश्न है, इससे रिलेटेड एक और प्रश्न पूछा गया था जो कि ये प्रश्न है which of the following is not abiotic component, मतलब इनमें से कौन सा जो है ये एबायोटिक कंपोनेंट नहीं है, मतलब वो एक बायोटिक कंपोनेंट है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए थे अर्थवॉर्म, सनलाइट, सॉइल टेम्परेचर। तो इसका करेक्ट आंसर ये अर्थवॉर्म है, जो कि ये एक बायोटिक कंपोनेंट है, मतलब ये जो है दोस्तों ये लिविंग कंपोनेंट है अर्थवॉर्म, और बाकी सभी जो है ये नॉन लिविंग कंपोनेंट है, इसीलिए इन सभी को एबायोटिक कंपोनेंट बोला जाता है। तो ये इसका इनसे रिलेटेड दो प्रश्न पूछे गए हैं, तो ये काफ़ी इजी प्रश्न थे, इसको इजी कैटेगरी में रख सकते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बायोटिक फैक्टर और एबायोटिक फैक्टर जो होते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं, इसी से हो सकता है आने वाले और भी एग्जाम होंगे वहाँ पे प्रश्न आपको बन सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों interconnected food chains are known as, जो इंटरकनेक्टेड जो आपस में जो कनेक्टेड जो फूड चेन्स होते हैं उसको क्या बोला जाता है? तो इसको दोस्तों फूड वेब इसको बोला जाता है, जिसमें क्या होता है कि जो ग्रास होता है उसको ग्रास हॉपर खाता है, और ये इस ग्रास हॉपर को माउस खाता है, फिर माउस को स्नैक खाता है, फिर स्नैक को ईगल खा जाता है, और इस तरह ये जो फूड चेन जो होता है ये चलते रहता है। ये हमारे इकोसिस्टम का ये एक पार्ट है। हालांकि इसमें अगर कोई भी अगर एक गायब हो गया तो ये ऐसा माना जाता है कि पूरा इकोसिस्टम ही ये बर्बाद हो जाएगा। तो इसीलिए मैक्सिमम ये गवर्नमेंट की या फिर लोगों की ये रहती है कि सभी जो जीव जंतु हैं वो कंजर्व रहें, कोई यहाँ से विलुप्त ना हो जाए। अगर वो विलुप्त हो जाएगा, मान लीजिए अगर यहाँ से अगर लायन ही विलुप्त हो जाएगा तो ये हिरन की जनसंख्या जो है ये काफ़ी बढ़ जाएगी, और इसके अगर हिरन जनसंख्या बढ़ गई तो ये जो है ग्रास वगैरह ये काफ़ी ज़्यादा ये कंज्यूम करने लगेगा, बाकी सभी जो जीव हैं उन सभी के लिए वो नहीं बच पाएगा। तो इसीलिए ये जो है फूड वेब जो है, जिसको फूड चेन बोला जाता है, मतलब फूड चेन ही में जो ये सभी चीज़ें हैं जो हमारे इकोसिस्टम का ये एक इम्पोर्टेंट पार्ट इसको माना जाता है। अगर स्नेक ही ख़त्म हो जाए तो ये पूरा रेट माउस वगैरह जो होते हैं इनका जो है मतलब पॉपुलेशन बढ़ जाएगा और पॉपुलेशन बढ़ने से काफ़ी जो दिक्कतें वो है वो देखने को मिलेगी। तो इसीलिए ये हमारे जो डेली लाइफ साइकिल या फिर जो इकोसिस्टम है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो कि फूड वेब जिसको बोलते हैं। अब नेक्स्ट दोस्तों अगला प्रश्न है, position of an organism in food chain is called. मतलब जो पोजीशन जो होते हैं फूड चेन के कोई भी ऑर्गेनिज्म के, उसको क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल बोला जाता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ट्रॉपिक लेवल कुछ इस प्रकार के होते हैं, जो नीचे जो होते हैं जो हरे भरे पेड़ पौधे जो होते हैं वो प्रोड्यूसर कहलाते हैं, और उसके ऊपर जो होते हैं जो कि ये हरे भरे पेड़ पौधों को जो खाते हैं उसको प्राइमरी कंज्यूमर बोला जाता है, जिसके अंतर्गत ये ग्रासहोपर, मधुमक्खी, अंट, चींटी, तितली ये सभी चीज़ें आते हैं। और सेकेंडरी कंज्यूमर के अंतर्गत देखा जाए तो ये सभी चीज़ों को जो खाते हैं ग्रासहोपर, बीज वगैरह को, उसको सेकेंडरी कंज्यूमर बोला जाता है, जिसके अंतर्गत रेट, स्पैरो, फ्रॉग ये सभी चीज़ें आते हैं। अब इन चीज़ों को जो खाते हैं जैसे कि स्नेक वगैरह हो, हो गया, आउल हो गया, इसको टर्शियरी कंज्यूमर इन सभी को बोला जाता है। और क्वाटनरी कंज्यूमर अगर देखा जाए तो ये इनको जो खाते हैं उसको क्वाटनरी कंज्यूमर बोला जाता है। तो इसमें दोस्तों ये एनर्जी जो ट्रांसफ़र होता है एक जो लेवल से दूसरे लेवल में जो ट्रांसफ़र होता है, इसमें देखा जाए तो ये केवल टेन परसेंट ही एनर्जी ट्रांसफ़र हो पाता है। इसमें अगर फर्स्ट में अगर देखा जाए जो ग्रास वगैरह रहते हैं इसमें हंड्रेड परसेंट एनर्जी होता है। उसके बाद जो एनर्जी ट्रांसफ़र होता है जैसे हीट के फॉर्म में, तो ये केवल टेन परसेंट ही पहुंचता है, मतलब हंड्रेड परसेंट का केवल ten percent, that means ten percent ही यहाँ पर पहुँचता है। फिर इसके ऊपर लेवल में अगर देखा जाए तो ये इसका टेन परसेंट का टेन परसेंट पहुँचता है, जो कि वन परसेंट ये होगा। और फिर इसके में देखा जाए तो इसका टेन परसेंट ये जीरो पॉइंट वन परसेंट, फिर इसका ten percent zero point zero one percent. तो ये देख सकते हैं कि जितना ऊपर मतलब जितना शाकाहारी मांसाहारी बनते जाएँ वहाँ पर आपको एनर्जी कम मिलेगा। जो शाकाहारी फूड जो खाते हैं मतलब जो मा हाँ सॉरी जो शाकाहारी जो खाते हैं उन सभी को ज़्यादा एनर्जी उन लोगों को कंज्यूम होता है। तो ये भी ध्यान में रखें। तो जो लोग शाकाहारी हैं उन सभी के लिए ये काफ़ी खुशी का ये पॉइंट होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, deer zooplankton sheeps belongs to which trophic level. जो हिरन होते हैं, जू प्लैंकटन होते हैं और जो सीप होते हैं ये किस ट्रॉपिक लेवल पे ये बिलोंग करते हैं? तो ये दोस्तों सेकेंडरी ट्रॉपिक लेवल, जिसको प्राइमरी कंज्यूमर भी बोला जाता है, ये इस लेवल पे ये बिलोंग करते हैं। मतलब जो डियर जो हिरन होता है वो घास फूस खाता है, तो इसको प्राइमरी कंज्यूमर बोला जाता है। और जू प्लैंकटन जो समुद्र में पाया जाता है, जो समुद्र के जो वहाँ पर जो घास फूस होते हैं उन सभी को ये खाते हैं जू प्लैंकटन। और जो सीप होता है ये भी घास फूस खाता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये यहाँ इस कैटेगरी प्राइमरी कंज्यूमर के अंतर्गत ये सभी आएंगे, जो डियर, जू प्लैंकटन और ये जो सीप है। ये ये दोनों प्रश्न दोस्तों ये इंटर रिलेटेड प्रश्न है। जो लोगों को ये पता होगा ये जो टेबल है उन लोगों को तो ये प्रश्न जो है ये काफ़ी ईजी लगा होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है other name of biochemical cycle, मतलब बायोकेमिकल साइकिल का दूसरा नाम ये क्या है? तो इसको न्यूट्रिएंट साइकिल भी इसको बोला जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, study of evolutionary history and relationship among the और विद इन ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म, मतलब उसके स्टडी को क्या बोला जाता है जिसमें जो है with in group of organism का जो हिस्ट्री होता है और उन सभी के बीच का जो रिलेशनशिप होता है उनके स्टडी को क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है फाइलोजेनेटिक्स, इसको बोला जाता है और यह इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, which of the following flower is not zygomorphic flower, मतलब इनमें से कौन सा फ्लावर जो है ये जाइगोमॉर्फिक फ्लावर नहीं है। इसमें जो है दोस्तों ये टोटल तीन प्रकार के इसमें फ्लावर की कैटेगरी इसमें बांटा गया है, जिसमें जो होता है अगर फ्लावर को एक एक्सिस में अगर बीचों बीच अगर काटा जाए तो वो मिरर इमेज प्रकार का वो दिखेगा, उसको बोला जाता है। यहाँ पर आपको दिखे एक्टिनो, मतलब ये जाइगोमेट्रिक फ्लावर इसको बोला जाता है। और एक्टिनो यहाँ पर आपको इसमें ज़्यादा समझ में आएगा, ये है रेडियल सिमेट्री और ये है बायलैटरल सिमेट्री। तो इसको देख लेते हैं। जाइगोमॉर्फिक जो फ्लावर जो होते हैं, ये flower is one of which is capable of dividing into T two equal parts, मतलब ये केवल दो इक्वल पार्ट्स में ही ये डिवाइड हो सकते हैं, जिसको जाइगोमॉर्फिक फ्लावर कहते हैं। और इसमें जो है एक जो है एक ही सिंगल एक्सिस के थ्रू ये डिवाइड होगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इसको बोला जाता है, इस फ्लावर को अगर देखें तो ये है जाइगोमॉर्फिक फ्लावर। तो यही पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा जो है ये जाइगोमॉर्फिक फ्लावर होगा। नेक्स्ट भी जान लेते हैं जिसको बोला जाता है एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर। तो इसमें दोस्तों अगर कहीं से भी अगर काटा जाए तो वो दो आइडेंटिकल हाफ में वो डिवाइड हो जाएगा। इसमें केवल दो ही ये डिवाइड होगा, इसमें कहीं से भी काटा जाए तो वो मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, a flower that can be divided into two equal identical halves from any plane passing through the central axis of the flower, मतलब कहीं से भी अगर वो प्लेन को अगर पास किया जाए तो वो दो इक्वल हाफ में वो डिवाइड हो जाएगा। और इसमें जो होता है जाइगोमॉर्फिक में केवल एक जगह से उसको डिवाइड करने से वो दो इक्वल हाफ में वो डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको केवल एक जगह से ही अगर काटेंगे तो ये दो इक्वल पार्ट से ये बटेगा। और जो ये जो होता है एक्टिनो, जिसको बोला जाता है एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर, इसमें कहीं से भी अगर काटें तो ये दो हाफ में ये डिवाइड हो जाएगा। और जो एसिमेट्रिक फ्लावर जो होते हैं इसको कहीं से भी काटने से ये कुछ नहीं मिलने वाला है, मतलब ये मतलब दो इक्वल पार्ट में ये कभी नहीं ये डिवाइड होंगे। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल आपको देखने को मिल रहा होगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों, ये चिली फ्लावर जो होता है ये एक मतलब जाइगोमॉर्फिक फ्लावर के टाइप का नहीं है। बाकी जो पी फ्लावर जो होते हैं, गुलमोहर जो होते हैं, केसिया जो होते हैं, ये सभी जाइगोमॉर्फिक फ्लावर होते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, होप मैं आशा करता हूँ कि ये जो पॉइंट है, ये चीज़ें हैं, ये आपको काफ़ी अच्छे तरीके से ये समझ में आया होगा, क्योंकि मैं दोस्तों ये मैं biology के मतलब सेक्शन से मैं बिलोंग्स नहीं करता हूँ। हालांकि मैंने जब यूपीएससी का प्रिपरेशन कर रहा था उस टाइम मैंने biology पढ़ा हुआ था, अलेवन ट्वेल्थ का कुछ-कुछ जो पोर्शंस जो होते हैं उन सभी चीज़ों को मैंने पढ़ा हुआ था, तो मुझे कुछ-कुछ आइडिया यहाँ पर है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, paramecium belongs to which phylum. जो पैरामीशियम जो होता है वो किस फाइलम में ये बिलोंग करता है। तो इसमें अगर फाइलम देखा जाए तो ये सिलियोफोरा फाइलम में ये बिलोंग करता है, और अगर इसका किंगडम देखा जाए तो कि ये मतलब किस प्रजाति में ये बिलोंग करता है, तो ये प्रोटिस्टा किंगडम में ये बिलोंग करता है, जिसको पैरामीशियम ये बोला जाता है। तो ये दोनों पॉइंट्स ये ध्यान में रखें, आने वाले एग्जाम में हो सकता है प्रश्न बन सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, collar cells of Porifera are also called. जो कॉलर सेल्स होते हैं पोरीफेरा के, उसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है साइनोसाइट्स के नाम से जाना जाता है, कोइनोसाइट्स या फिर जो भी ये प्रोनाउंसिएशन होगा, कोइनोसाइट्स जो है इसको जाना जाता है कॉलर सेल्स ऑफ प्रोफिरा, पोरीफेरा को। नेक्स्ट है दोस्तों, radial symmetry is found in, मतलब जो रेडियल सिमेट्री जो होता है वो किसमें ये पाया जाता है। मतलब रेडियल सिमेट्री कहने का मतलब अगर उसको मेन एक्सिस से अगर काट दिया जाए तो वो दो इक्वल हाफ्स में वो डिवाइड हो जाएगा, इसी को रेडियल सिमेट्री इसको बोला जाता है। तो ये कौन से जीव जंतुओं में ये पाया जाता है? तो ये जो दोस्तों ये कोलेन सेलेंट्रेटा और एकिनोडर्म्स जो होते हैं, इन सभी में ये रेडियल सिमेट्री ये पाए जाते हैं। और ये रेडियल सिमेट्री जो होता है is the symmetrical arrangement of parts of an organ organism around a single main axis so that the organism can be divided into similar halves by any plane that contains the main axis. मतलब अगर उसको मेन एक्सिस में अगर काटा जाए तो वो दो इक्वल हाफ में वो डिवाइड होगा। अगर उसको मिरर इमेज में अगर रखा जाए तो वो दो इक्वल बराबर में वो दिखेगा, और इसी को बोला जाता है रेडियल सिमेट्री। और ये पाया जाता है सिलेंट्रेट, सिलेंट्रेटस एंड एकिनोडर्म्स में ये सभी चीज़ें जो है वो देखने को मिलती है। नेक्स्ट है दोस्तों, zone of earth where land, water and air interact with each other to support life is known as. मतलब उस जगह को क्या बोलते हैं जहाँ पर भूमि, जल और जो हवा जो है ये एक मतलब ये तीनों एक आपस में इंटरेक्ट करते हैं, जो कि ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो लाइफ जो है जीव जंतु यहाँ पर पाए जाते हैं, तो इसको क्या बोला जाता है? तो दोस्तों इसको बायोस्फीयर बोला जाता है। हालांकि ये काफ़ी इजी ये प्रश्न यहाँ पर देखा जाए तो ये है, अगर कैटेगरी वाइज अगर डिवाइड किया जाए टफ, मॉडरेट और इजी, तो ये इजी कैटेगरी में ये आएगा ये प्रश्न। तो बायोस्फीयर में दोस्तों जहाँ पर जो है मैक्सिमम जीव जंतु यहाँ पर पाए जाते हैं, जो कि नदी होगा किनारे में, फिर उसके बगल में लैंड होगा और हवा, तो इस इलाके में मैक्सिमम जो है जीव जंतु पाए जाते हैं। हालांकि मानव लोग भी जो एंशियंट सेटलमेंट अगर देखा जाए तो ये मैक्सिमम नदियों के किनारे ही बसते हैं, जहाँ पर आप, आपको पानी भी आसानी से मिल जाएगा, ज़मीन भी आसानी से मिल जाएगा और हवा भी आसानी से मिल जाएगा। तो यही सेम फंडा जो है ये जीव जंतुओं में भी फॉलो होती है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है टोटल नंबर ऑफ कोडॉन्स कितने होते हैं। तो ये टोटल नंबर ऑफ कोडॉन्स जो होते हैं दोस्तों ये 64 डिफरेंट कोडॉन्स जो होते हैं, जिसमें सेवन सिक्सटी वन अगर देखा जाए तो ये स्पेसिफाई एमिनो एसिड्स को ये स्पेसिफाई करता है, और तीन जो होता है ये जो कि स्टॉप सिग्नल्स जो सिग्नल्स को ये स्टॉप होता है। और ये कोडॉन्स क्या कहलाते हैं, ये कोडॉन्स इज ए डीएनए और आरएनए सीक्वेंस, मतलब ये एक प्रकार का डीएनए और या फिर आरएनए का ये सीक्वेंस है ऑफ थ्री न्यूक्लियोटाइड्स, मतलब तीन न्यूक्लियोटाइड्स का ये बना हुआ ये एक सीक्वेंस है जो कि डीएनए या फिर आरएनए का ये बना होता है। That forms a unit of genomic information, जो कि ये जीनोमिक इंफॉर्मेशन को ये बनाता है, encoding a particular amino acid, ये पार्टिकुलर एमिनो एसिड्स को इनकोडिंग करके ये मतलब तैयार होता है। और signalling the termination of protein synthesis, मतलब सिग्नल को स्टॉप करने के लिए ये भी यूज किया जाता है। ये सभी चीज़ें हैं जो कोडॉन से, हालांकि जो biology के जो पढ़े हुए होंगे ये टॉपिक को उनको काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, ये आपको दिख रहा होगा ये कुछ इस प्रकार का जो कोडॉन का जो चार्ट जो होता है इसके थ्रू ये तैयार होता है, जो 64 टाइप के जो कोडॉन्स होते हैं। तो ये था दोस्तों biology के जो Lab Assistant के जो पेपर टू का एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे उनके जो प्रश्न थे और उनका जो आंसर था और उनका जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन अगर देखा जाए तो मैंने इस वीडियो में ये बना दिया हूँ। ताकि वीडियो कैसा लगा हो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि जो है ये, क्योंकि ये एक पार्टिकुलर सेक्शन का ये वीडियो है जो कि biology सेक्शन का है, तो ये मैक्सिमम लोग जो है वो अवॉइड करेंगे देखने के, जो अदर सेक्शन के जो होंगे, जो फिजिक्स या फिर मैथ वगैरह के जो होंगे वो इसको अवॉइड करेंगे। तो आप लोग जो हैं biology सेक्शन के वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, ताकि उन लोगों को भी ये पता चल पाए कि कैसे कैसे प्रश्न जो है वो पूछा गया था और जो, जो लोग का आने वाले दिनों में एग्ज़ाम है उन लोगों को भी पता चल पाए, ताकि वो लोग एक अच्छे सिस्टमेटिक वे में वो तैयारी कर पाएँ कि उन लोगों को भी पता चला है कितना इजी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कितना हाई हार्ड क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसमें। हालांकि जो लोग एग्ज़ाम दे चुके थे उन लोगों के उन लोगों से पता चला कि ये थोड़ा टफ क्वेश्चन मतलब इसमें डाला गया था। हालांकि कुछ कुछ सेक्शन के जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी इजी थे, जो कि मैंने इसमें एक्सप्लेन मैंने बताया है, जो वीडियो के बीच में जो मैंने बता रखा है। तो ये दोस्तों इस चैनल में आपको जो ये चीज़ें जो देखने को मिलेगी, पीजीटी Lab Assistant का जो पेपर वन का जो टोटल दस मॉडल सेट मैंने ये पहले ही करवा चुका है, और ये झारखंड स्पेशल जिसमें झारखंड के जीके जीएस और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो पूछे जा चुके हैं उन सभी प्रश्नों को जो मैंने डिस्कस किया हुआ है, डाला हुआ है। हालांकि ये सीरीज़ जो है ये चलते रहेगा, क्योंकि आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी एग्जामों के लिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो होते हैं दोस्तों वो एक मिरर की तरह वो काम करते हैं कि वो बताते हैं कि किस प्रकार का क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है एग्जामों में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। और यहाँ पर दोस्तों वीकली करंट अफेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि प्रत्येक वीक में वो यहाँ पर अपलोड कर दिया जाता है। और जो पंचायत सचिवालय उत्पाद सिपाही वगैरह के जो एग्ज़ाम आएंगे उनके भी मॉडल सेट इसमें करवाए गए हैं। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, लाइक करें, और जो लोग इस चैनल में नए हैं वो सभी जो है वो Subscribe ज़रूर से ज़रूर करें, ताकि एक मोटिवेशन के तौर पे हमको ये मिलता है और जो है रेगुलर वीडियो अपलोड करने का ये जो है इसको एक मोटिवेशन के तौर पे ही मैं देखता हूँ कि मेरे जो फॉलोअर्स हैं वो धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहें और खुश रहें।